हेलो गाइस, welcome और welcome back to my channel Twisted Kahaniya। मैं हूं कनिका। आज है मंडे और आज मैं फिर से लेकर आई हूं आपके लिए एक नॉन क्राइम स्टोरी। ये स्टोरी है एक स्काई डाइविंग डिज़ास्टर की। लेकिन ये जो स्काई डाइविंग डिज़ास्टर था, ये जो एक्सीडेंट था, ये लास्ट तक जाते जाते कुछ ऐसे अनइमेजिनेबल टर्न्स लेता है जो कि आप सोच भी नहीं सकते। ये घटना है फर्स्ट अगस्त 2009 की। इस दिन 44 वर्षीय डेविड हार्टसॉक अपनी कार से स्काई डाइव ह्यूस्टन की पार्किंग में अपनी कार लेकर पहुंचा। वहां पर उसने अपनी गाड़ी पार्क की और अगर मैं आपको बताऊं तो ये स्काई डाइव ह्यूस्टन टेक्सास में है और टेक्सास है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। अपनी गाड़ी पार्क करने के बाद वो अंदर गया। अंदर स्काई डाइविंग की पूरी सुविधाएं थी, वहाँ पर लोग आते थे, स्काई डाइविंग करते थे। उसके लिए अब डेव को अपनी यूनिफॉर्म वगैरह पहनकर तैयार होना था क्योंकि वो वहाँ पर स्काई डाइविंग इंस्ट्रक्टर का काम करता था। उसके साथ वहाँ पर और भी बहुत सारे इंस्ट्रक्टर थे क्योंकि वो काफ़ी बड़ी फैसिलिटी थी। वो सब अपनी यूनिफॉर्म वगैरह पहन रहे थे, उनके जो भी गियर वगैरह थे उनको ले रहे थे, उन्हें चेक कर रहे थे। उन्हें पता था कि उस दिन वीकेंड था और बहुत ज़्यादा रश होने वाला था। ये जो स्काई डाइव ह्यूस्टन नाम की फैसिलिटी थी जहाँ पर लोग स्काई डाइविंग करने के लिए आते थे, ये एक तरह का एक प्राइवेट एयरपोर्ट था। इसके अलावा ये एग्जैक्टली ह्यूस्टन में भी नहीं था, ये ह्यूस्टन से करीब 48 किलोमीटर्स नॉर्थ वेस्ट में था और इस जगह का नाम था वॉलर, जहाँ पर ये फैसिलिटी एग्जैक्टली लोकेटेड थी। अब ये जो स्काई डाइव ह्यूस्टन था, इसमें एक बहुत ही बड़ी ग्रास फील्ड थी, साथ ही वहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स भी थीं। एक तरह से हम कह सकते हैं कि स्काई डाइव ह्यूस्टन के ऑफिसेस थे वहाँ पर। इसके साथ ही जो प्लेन्स वगैरह रहते थे उन्हें खड़ा करने के हैंगर्स भी बने हुए थे। वहाँ पर सुपर ट्विन ऑटर एयरप्लेन्स उतरा करते थे और इसलिए भी वहाँ का जो मैदान था उसको बहुत बड़ा बनाया गया था। ये जो स्काई डाइव ह्यूस्टन था ये टैंडम जंपिंग ऑफर करता था और इसी कारण वहाँ पर बहुत सारे फर्स्ट टाइम जंपर्स आया करते थे अपनी फर्स्ट जंप लगाने के लिए। अब ये टैंडम जंपिंग क्या होती है तो ये मैं आपको बताना चाहूँगी कि टैंडम जंपिंग वो जंपिंग होती है जहाँ पर कोई व्यक्ति अकेले जंप नहीं करता है पैराशूट लेकर, बल्कि उसके साथ एक इंस्ट्रक्टर होता है। ये जो इंस्ट्रक्टर होता है ये अपने सामने उस व्यक्ति को बांध लेता है जो यहाँ स्काई डाइविंग करने के लिए आया है। फिर वो व्यक्ति अपने इंस्ट्रक्टर के साथ नीचे कूदता है। साथ ही वो कभी भी अपने इंस्ट्रक्टर से डिटैच नहीं होता, हर समय पूरे टाइम वो लोग अटैच रहते हैं। और यहाँ पर जो व्यक्ति है जो पहली बार जंप कर रहा है वो सिर्फ इंजॉय करता है और पूरी जिम्मेदारी यहाँ पर इंस्ट्रक्टर की होती है।
अब ये जिम्मेदारियाँ क्या होती हैं वो मैं आपको बताना चाहूँगी कि जैसे कि उनको हवा में स्टेबल रखना, उनका बैलेंस हवा में बिल्कुल भी बिगड़े नहीं, वो लोग एकदम स्टेबल रहें। साथ ही जो कॉर्ड होती है, जिसको हम रिप कॉर्ड कहते हैं, उसको डिप्लॉय करना ताकि पैराशूट हवा में निकल जाए। जब पैराशूट खुल जाता है तो उसके बाद सेफली लैंड कराना भी इंस्ट्रक्टर की ही ज़िम्मेदारी होती है। इसलिए ऑब्वियसली जो फर्स्ट टाइम जंपर्स होते हैं वो टैंडम जंपिंग करना ही पसंद करते हैं। अब अगर हम यहाँ पर डेविड की बात करें, डेविड हार्डस्टॉक, जिसके बारे में मैंने आपको शुरू में बताया, यहाँ पर बेसिकली हम उसकी ही बात करेंगे। तो डेविड को डेव भी कहा जाता था, इसलिए स्टोरी में उसको डेव ही कहूँगी अब आगे। तो जो डेव था उसने हाल ही में अपना तीन साल का कोर्स पूरा किया था। उस कोर्स को पूरा करने के बाद वो एक सर्टिफाइड स्काई डाइविंग इंस्ट्रक्टर बन चुका था। उसने ये कोर्स कुछ महीने पहले ही पूरा किया था, लेकिन अपना कोर्स शुरू और ख़त्म करने से पहले भी ये एक स्काई डाइवर रह चुका था। ये एक बहुत ही एक्सपीरियंस्ड स्काई डाइवर था। इसने करीब करीब 800 जंप्स पूरी कर ली थी। अब आप लोग पूछेंगे कि उसने इतनी सारी जंप्स क्यों की थी, तो उसने ये सारी जंप्स सिर्फ इसलिए की थी क्योंकि उसको स्काई डाइविंग करने का बहुत ज़्यादा शौक़ था, इसलिए उसने ये सारी जंप्स कंप्लीट की। और ये जो जंप्स थी इनको करने के पीछे डेव का ये रीज़न था कि इन जंप्स ने उसे लाइफ में एक जीने का रीज़न दिया था। डेव हमेशा से एक बहुत ही एवरेज व्यक्ति रहा था। वो एक ठीक ठाक परिवार से ही था। उसका परिवार ह्यूस्टन में ही रहता था, ह्यूस्टन के एक छोटे से सबर्ब में। इनका जो घर था वो भी बस ठीक ठाक ही था और उनकी ज़िंदगी भी ठीक ही चल रही थी। इसके अलावा इसने अभी तक जो भी जॉब्स की थी वो बहुत ही सिंपल ब्लू कॉलर जॉब्स थी, जैसे कि वो कुक रह चुका था दो अलग अलग रेस्टोरेंट्स में। इसके अलावा वो एक स्टोर में मैनेजर रह चुका था। साथ ही उसने एक सोडा बॉटलिंग प्लांट में भी काम किया था। डेव की शादी भी हुई थी, लेकिन उसका डिवोर्स हो चुका था और उसके बच्चे नहीं थे। लेकिन उसके बहुत अच्छे कुछ फ्रेंड्स थे, उनका एक ग्रुप था जिनके साथ ये बार्स में जाता था, बॉलिंग करने जाता था और ये लोग साथ में डार्ट्स वगैरह खेला करते थे। हालांकि इसकी जो ज़िंदगी चल रही थी उससे डेव बहुत अनहैप्पी तो नहीं था, लेकिन अब जैसे ही उसने अपने फोर्टीज़ में कदम रखा था उसे लगने लगा था कि उसने अपनी ज़िंदगी में कुछ बहुत बड़ा नहीं किया, कुछ भी ऐसा काम नहीं किया जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो, और वो ऐसा कुछ करना चाहता था। 2004 में ही उसका डिवोर्स हुआ और उसके कुछ दिनों के बाद ही उसके एक फ्रेंड ने कहा कि मेरे साथ स्काई डाइविंग करने चलो। इसका ये जो फ्रेंड था उसका फोर्टियथ बर्थडे था और वो चाहता था कि ये लोग स्काई डाइविंग करके उसका बर्थडे सेलिब्रेट करें। और जैसे ही डेव को अपॉर्चुनिटी मिली वो तुरंत समझ गया कि यही वो बड़ा काम है शायद जो वो करना चाहता है, कम से कम मैं कुछ ना कुछ तो बड़ा करूँगा अपनी ज़िंदगी में, और वो इस चीज़ के लिए तैयार हो गया।
जब डेव अपने फ्रेंड के साथ स्काई डाइविंग करने के लिए गया तो जैसे उसने जंप किया वो बिल्कुल थ्रिल्ड हो गया। उसको लगा कि ज़िंदगी में इससे ज़्यादा ब्यूटीफुल कुछ भी नहीं है। जब वो 161 किलोमीटर्स पर आवर की स्पीड से उस प्लेन से गिरा, तब उसने पाया कि यही वो चीज़ है जो वो बार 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 करना चाहता है। उसके बाद कई सालों तक वो स्काई डाइव ह्यूस्टन आता रहा और हर बार वो स्काई डाइविंग करता था। कई सालों तक जब उसका ये सिलसिला चलता रहा और वहाँ के मैनेजर ने ये नोटिस किया कि ये व्यक्ति कई सालों से हर वीकेंड पे आ रहा है, तो उसने डेव को ऑफ़र किया कि तुम यहीं पर जॉब कर लो। ये सुनते ही डेव बहुत ज़्यादा थ्रिल्ड हो गया। उसने तुरंत अपनी सोडा बॉटलिंग प्लांट की जॉब छोड़ दी और अब वो एक स्काई डाइविंग इंस्ट्रक्टर बन गया। तो अब हम दोबारा फर्स्ट अगस्त 2009 में चलते हैं, जो कि एक सैटरडे था और सैटरडे को यानी वीकेंड्स पर स्काई डाइव ह्यूस्टन बहुत ज़्यादा बिजी रहता है। वहाँ पर basically non stop sky divers आते रहते हैं, बहुत सारे लोग आते हैं जिनको वहाँ से जंप करनी होती है। जब डेव की जंप करने की बारी नहीं होती थी और वो फ्री होता था तो वो ये कोशिश करता था कि जो उसका स्काई डाइविंग का बैग है, जो ये लोग कंधे पर पहने रहते हैं और जिसमें से पैराशूट निकलता है, वो वो खुद पैक करे। ऐसा बहुत से स्काई डाइवर्स करना पसंद करते हैं और डेव भी उनमें से एक था। बस वो ये मेक श्योर करना चाहता था कि सब कुछ सही तरीके से हुआ है। लेकिन अगर हम सैटरडेज़ की बात करें, जो कि एक बहुत ही बिजी दिन होता था, उस दिन डेव को ये मौका नहीं मिलता था कि हर एक जंप के बाद वो आए और उसके बाद अपना पैराशूट खुद पैक करे, क्योंकि लगातार एक के बाद एक के बाद एक जंप करनी होती थी और ये जो पैकिंग का काम है इसमें टाइम लगता था। तो इस तरह के बिजी दिनों में डेव प्री पैक्ड बैग्स अपने साथ लेकर जंप करने के लिए जाता था। जो ये बैग होते थे वो क्लब हाउस में एक जगह टंगे होते थे और वो इंस्ट्रक्टर्स के लिए वहाँ पर टंगे हुए होते थे ताकि बस वो वहाँ से उस बैग को उठाएं और जंप के लिए तुरंत वहाँ से निकल जाएं। फर्स्ट अगस्त में बहुत सारे स्टूडेंट्स आते रहे, ये इनको लेकर जंप करने जाता रहा। ये लोग जंप करते, उसके बाद ये लोग पैराशूट ओपन करते, फिर सेफली लैंड करते और फिर वापस आ जाते। तो एक के बाद एक के बाद एक करके इसने बहुत सारी जब जंप्स अपनी पूरी कर ली, तब तक चार बज गए थे और अब ये अपना सामान वगैरह पैक कर रहा था। उसका वहाँ से दिन ख़त्म हो चुका था, अब उसे अपने घर जाना था। लेकिन जब ये निकलने ही वाला था, उसी समय मैनेजर इसके पास आया और इससे पूछा कि क्या तुम पसंद करोगे सिर्फ एक लास्ट जंप करना, क्योंकि अभी अचानक से कोई आ गया है और हमारे पास कोई भी इंस्ट्रक्टर इस समय उपलब्ध नहीं है। हालांकि डेव उस समय तक बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हो चुका था, उसके पूरे शरीर से पसीना टपक रहा था क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी थी उस दौरान, और आज के दिन वो अपनी छः जंप्स पूरी कर चुका था और उसके अंदर बिल्कुल भी हिम्मत नहीं थी। लेकिन फिर भी उसने अपने मैनेजर से बोला नो प्रॉब्लम। उसके बाद मैनेजर ने डेव का परिचय एक छोटे कद की ब्लॉन्ड बालों वाली महिला से कराया, जो कि देखने में ही बहुत ज़्यादा नर्वस लग रही थी। उसका नाम था शर्ली डिगर्ट।
ये महिला अपनी फैमिली के साथ वहाँ अपना फिफ्टी फोर्थ बर्थडे मनाने के लिए आई थी और अपनी ज़िंदगी में पहली बार वो स्काई डाइविंग करने वाली थी। उसके साथ उसके हस्बैंड थे, उसके दोनों बेटे थे और तीन पोते पोतियाँ थे। ये जो उसके हस्बैंड और उसका बेटा था, ये नीचे से इसकी पिक्चर्स, वीडियोस वगैरह क्लिक करने वाले थे और इसका जो दूसरा बेटा था ये अपनी थर्टीएथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा था और अपनी माँ के साथ ही ये स्काई डाइविंग करने जाने वाला था। डेव ने इस महिला को देखकर स्माइल पास की, इसके पास गया, इससे हाथ मिलाया और उसके बाद उसने वही सेम जोक क्रैक किया जो ये हर फर्स्ट टाइम जंपर्स के साथ करता था। उसने शर्ली से कहा, डोंट वरी, सब कुछ ठीक रहेगा, तुम मुझसे बंधी हुई रहोगी और मैं अपने आप को मरने नहीं दूंगा। ये बात सुनकर शर्ली हंसने लगी। ऐसा लग रहा था कि उसकी नर्वसनेस थोड़ी सी कम हो गई। अब इसने शर्ली का कंधा थपथपाया। उसके बाद ये क्लब हाउस में पहुंचा। वहाँ पर दीवार पर प्री पैक्ड पैराशूट्स और सारे बैग्स रखे हुए थे। उनमें से उसने एक बैग उठाया और अपनी जंप पर जाने के लिए तैयार होने लगा। अब मैं आपको बताती हूँ कि इन बैग्स में एक्चुअली एक नहीं बल्कि दो पैराशूट्स होते हैं। एक तो इस बैग में मेन पैराशूट होता है जो कि डिप्लॉय किया जाता है जंप के दौरान और उसकी हेल्प से ही जितने भी जंपर्स होते हैं वो नीचे लैंड करते हैं। इसके अलावा इस बैग में एक रिजर्व पैराशूट होता है जो कि मेन पैराशूट से थोड़ा सा छोटा होता है और इसका यूज़ तभी किया जाता है जब किसी इमरजेंसी सिचुएशन में जो मेन पैराशूट है वो फेल हो जाए। अब ये जो मेन पैराशूट है इसको तो हर जंप के बाद फोल्ड करके बैग में दोबारा रख दिया जाता है, लेकिन जो रिजर्व पैराशूट है क्योंकि ये यूज़ नहीं होता इसलिए वो हमेशा पैक ही पड़ा रहता है। इसके लिए ही ये जो स्काई डाइव ह्यूस्टन है या कोई भी स्काई डाइविंग फैसिलिटी वो टाइम टू टाइम टेक्नीशियंस को बुलाती है जो इन चीज़ों के एक्सपर्ट होते हैं। ये लोग आते हैं और सारे रिजर्व पैराशूट्स को चेक करते हैं, उनको टेस्ट करते हैं। वो देखते हैं कि सब कुछ ठीक ठाक है या नहीं, कहीं ऐसा ना हो कि इमरजेंसी सिचुएशन हो लेकिन उस समय रिजर्व पैराशूट काम ही ना करे। अब ये प्री पैक्ड बैग लेकर डेव उस एरिया में आया जहाँ पर शर्ली थी और वो अपनी जंप के लिए तैयार हो रही थी। इस जगह को हम स्टेजिंग एरिया कहते हैं। उसने अपना फ्लाइट सूट पहन लिया था। फिर डेव शर्ली के पास गया, उसने उसके फ्लाइट सूट को चेक किया, उसको टाइट किया, जहाँ से फिट करना था वहाँ से फिट किया, उसको उसने फ़्लाइट के लिए तैयार किया। सब कुछ ठीक से चेक करने के बाद अब डेव ने अपना पैराशूट बैग लिया। उसके बाद इसने शर्ली को और उसके बेटे को उसके पीछे आने के लिए कहा। अब ये तीनों बाहर गए। अब ये स्टेजिंग एरिया से निकलकर एयरफील्ड में आ चुके थे जहाँ पर एक super twin otter aeroplane land किए हुए था और इसमें बैठकर अब इन तीनों को उड़ना था। इस बीच बाकी भी जो लोग आए थे यहाँ पर जंप करने के लिए वो भी अपने अपने इंस्ट्रक्टर के साथ इस प्लेन पर चढ़ने के लिए खड़े थे। फिर इन तीनों ने भी उन लोगों के साथ इस प्लेन पर बोर्ड किया। अब प्लेन हवा में उड़ा जब वो 13,500 फीट पर पहुंच गया, यानी कि जंपिंग एल्टीट्यूड पर पहुंच गया। उस समय अब थोड़ी देर में ही इन लोगों को जंप करना था।
डेव ने शर्ली को अपने सामने जिस तरह से अटैच करना था उस तरह से अटैच कर लिया था और अब ये शर्ली से बातचीत कर रहा था कि तुम कहाँ से आई हो, तुम क्या करती हो, इस तरह की बातें, ताकि उसकी नर्वसनेस, उसका डर थोड़ा कम हो सके। शर्ली ने डेव को बताया कि मैं जनरली इस तरह की चीज़ें नहीं करती हूँ, मुझे ये सब चीज़ें करने में बहुत ज़्यादा डर लगता है। और जब पिछले साल मेरे इस बेटे ने, जो कि आज मेरे साथ जंप करने वाला है, जब इस बेटे ने मुझे बताया कि वो स्काई डाइविंग ट्राई करना चाहता है, तो मैंने बहुत डेस्परेटली उसको समझाया कि ये बहुत ज़्यादा रिस्की है, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए, और मैंने अपने बेटे को भी ऐसा करने नहीं दिया। फिर शर्ली ने आगे बताया कि हाल ही में मैं और मेरे हस्बैंड बातचीत कर रहे थे कि हमारी जो ज़िंदगी है वो बहुत ही कम एडवेंचरस है और हमें अपनी ज़िंदगी थोड़ी और एडवेंचरस बनानी चाहिए। वो एक बहुत ही शांत टाउन में रहते थे, वहाँ पर इनकी ज़िंदगी एकदम सीधी सादी चल रही थी। जो शर्ली थी वो एक मेल कैरियर थी, यानी कि वो चिट्ठी वगैरह लोगों के घर में पहुँचाया करती थी, और जो उसके हस्बैंड थे वो एक माइन में काम करते थे। इनकी जो लाइफ थी बहुत सिंपल थी, कहीं ना कहीं उनका एक बेसिक रूटीन बन चुका था और हम कह सकते हैं कि उनकी लाइफ बोरिंग हो चुकी थी। तो जब कुछ दिनों पहले इनके इस बेटे ने, जो कि इसके साथ स्काई डाइविंग करने आया था, उसने शर्ली से पूछा कि आपको अपनी फिफ्टी फोर्थ बर्थडे में स्काई डाइविंग ट्राई करनी चाहिए, तो थोड़ा सोच समझकर शर्ली ने उसको हाँ कर दी। उसको लगा कि हाँ, मुझे कुछ ना कुछ नया तो ट्राई करना चाहिए और मेरी ज़िंदगी वाकई में बहुत ज़्यादा मोनोटोनस हो चुकी है। उसकी कहानी सुनने के बाद डेव ने भी उसको अपनी स्टोरी सुनाई कि मेरी ज़िंदगी भी ऐसी चल रही थी और उसके बाद मुझे स्काई डाइविंग में बहुत ज़्यादा पैशन मिला और अब मैं इसके साथ ही परमानेंटली जुड़ चुका हूँ। तो इस तरह से बातचीत करने के बाद इनके बीच में थोड़ी बहुत बॉन्डिंग बन गई और अब तक प्लेन को उड़ते उड़ते 20 मिनट हो चुके थे और वो लोग जंपिंग एल्टीट्यूड पे भी क्योंकि पहुँच चुके थे, अपने इंस्ट्रक्टर्स के साथ अटैच्ड थे, तो अब इन लोगों को जंप करना था। इनमें से किसी एक इंस्ट्रक्टर ने जो प्लेन का दरवाज़ा था उसको खोल दिया। इसमें से जिन लोगों को सबसे पहले जंप करना था वो था शर्ली का बेटा, वो अपने इंस्ट्रक्टर के साथ जंप करने वाला था। तो सबसे पहले शर्ली के बेटे ने बाहर जंप कर लिया। शर्ली चिल्लाकर अपने बेटे से बोल रही थी, have a good jump, I will see you on the ground. इसके बाद अब शर्ली और डेव की बारी थी नीचे कूदने की। ये लोग दरवाजे के पास आ गए और कूदने से पहले डेव ने अपने सारे इक्विपमेंट्स चेक किए। उसने चेक किया कि उसकी जेब में चाकू है या नहीं, जो कि इनको रखना होता है। साथ ही इसकी जितनी भी बेल्ट्स हैं वो शर्ली के साथ जो अटैच्ड हैं वो ठीक से फास्टेंड है या नहीं। उसने सारी बेल्ट फिर से फास्टन की। इसके अलावा उसने रिप कॉर्ड को भी छूकर देखा जिसे खींचने पर पैराशूट को खुलना था, और सारी चीज़ें चेक करने के बाद, हालांकि वो बहुत जंप कर चुका था लेकिन वो हर चीज़ दोबारा से चेक ज़रूर करता था। ये सब कुछ चेक करके सेटिस्फाई होने के बाद उसने शर्ली से कहा कि ओके, अब तुम रेडी हो जाओ, अब हम कूदने वाले हैं।
अब ये दोनों दरवाजे के पास आ गए। शर्ली आ गई थी ऑब्वियसली, तो उसके पैर बिल्कुल प्लेन की एज पर थे। वो बाहर देख रही थी, बहुत ज़्यादा शोर हो रहा था और बहुत तेज़ हवाएं चल रही थी। अब डेव ने शर्ली से कहा कि तुम चिंता मत करो, अब हमें नीचे कूदना है, मैं तीन तक गिनूंगा और उसके बाद हम कूद जाएंगे। उसके बाद डेव ने अपना हाथ शर्ली के सर पर रखा, उसका सिर थोड़ा सा टिल्ट करके ऊपर की तरफ कर दिया कूदने से पहले। वो नहीं चाहता था कि कूदते वक्त शर्ली ग्राउंड को देखे, क्योंकि कई लोग कूदने के बाद ग्राउंड को देखकर पैनिक कर जाते हैं और उनकी हालत ख़राब हो जाती है। शर्ली का सिर ऊपर करने के बाद उसने बहुत कामली वन टू थ्री बोला और उसके बाद ये दोनों बिल्कुल ग्रेसफुली बाहर जंप कर गए। एक्चुअली जो इंस्ट्रक्टर है वही हल्का सा पुश करता है सामने वाले को, यानी कि अपने स्टूडेंट को कूदने के लिए। अब आप लोगों की जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि जब कोई भी स्काई डाइवर प्लेन से कूदता है तो उसको दो तीन मिनट का फ्री फॉल मिलता है। दो तीन मिनट में ही वो लगभग ज़मीन पर आ जाते हैं और कई बार पैराशूट से नीचे उतरने में थोड़ा सा और समय भी लग सकता है, लेकिन ये जो समय का अंतराल होता है ये इतना ज़्यादा इंटेंस होता है कि आपको महसूस होता है कि आप करीब बीस मिनट तक हवा में थे। और यही वो चीज़ थी जो डेव को सबसे ज़्यादा पसंद थी। ये जो इंटेंस प्रेजेंस थी ये डेव को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती थी। अपनी पिछली ज़िंदगी में डेव के कुछ एक्सीडेंट्स भी हो चुके थे जो कि काफ़ी ख़तरनाक थे और उसमें उसकी जान भी जा सकती थी। जैसे कि एक बार डेव अपनी मोटरसाइकिल में जा रहा था, तभी उसको एक कार ने टक्कर मार दी, वो ज़मीन पर गिर गया और उसका स्कल यानी कि उसकी खोपड़ी फ्रैक्चर हो गई थी। फिर वो किसी तरह से बच गया और ठीक हो ही रहा था, अभी पूरी तरह से ठीक भी नहीं था कि उसका दूसरा एक्सीडेंट हो गया और इस एक्सीडेंट में उसकी रीढ़ की हड्डी फ्रैक्चर हो गई। इसके अलावा भी उसके कुछ छोटे मोटे एक्सीडेंट हुए थे, लेकिन जब भी उसके कोई भी एक्सीडेंट होते थे डेव हमेशा यही सोचता था कि मैं ठीक तो हो रहा हूँ, लेकिन भगवान करे कि मैं फिर से स्काई डाइविंग कर सकूँ और मुझे ऐसी कोई इंजरी ना हो जो मुझे स्काई डाइविंग के लिए अनफिट कर दे। यानी कि उसकी ज़िंदगी में स्काई डाइविंग की बहुत ज़्यादा वैल्यू थी। मिराक्यूलसली ऐसा हुआ भी, उसके इन एक्सीडेंट से उसको फुल रिकवरीज हुई और इससे उसके स्काई डाइविंग के करियर पर कोई भी असर नहीं पड़ा। जितनी बार भी डेव जंप करता था वो अपने आप को बहुत लकी समझता था। अब वो फ़िलहाल शर्ली के साथ जंप कर रहा था और उसका ये प्लान था कि इस पूरी जंप के दौरान वो तीन बार अपने को और शर्ली को 360 डिग्रीज घुमाएगा, ताकि जो शर्ली है वो पूरे ह्यूस्टन को देख सके, पूरे टेक्सास को देख सके और इतने ऊंचाई से और वो भी हवा में खुले से वो पूरी दुनिया को अपनी नज़रों से अच्छे से देख सके। जब ये लोग कूदते हैं तब इंस्ट्रक्टर के हाथों में एक रिस्ट ऑल्टीमीटर बंधा होता है जो कि इनकी ऊंचाई बताता है। तो जब अब ये लोग 5000 फीट पर थे तब डेव ने वो डोरी खींच दी जिससे कि जो मेन पैराशूट था वो डिप्लॉय हो गया और अब ये लोग धीरे धीरे ग्राउंड की तरफ बढ़ रहे थे, यानी कि अब पैराशूट के कारण जो इनकी स्पीड थी वो काफ़ी कम हो चुकी थी। तो अगर अब मैं शुरुआत से जंप की बात करूँ तो पहले जब ये लोग प्लेन से कूदे तो ये लोग बिल्कुल एक हॉरिजॉन्टल पोजीशन में थे। शर्ली ऑब्वियसली नीचे थी और डेव उसके ऊपर की तरफ था। फिर धीरे धीरे डेव ने उसको 360 डिग्री घुमाया अपनी बॉडी की पोजीशन बदलकर, ताकि वो नीचे सब कुछ देख सके, नीचे हाईवेज, ग्रीनरी, पूरा जो भी नज़ारा है उसे अच्छी तरीके से दिख जाए। और मैं आपको ये भी बता दूं कि जब हम लोग नीचे कूदते हैं स्काई डाइविंग करने के लिए, तब ये जो गति है ये करीब 120 माइल्स पर आवर होती है, यानी कि करीब करीब ये 193 किलोमीटर्स पर आवर तक जा सकती है। लेकिन इस वेलोसिटी को जो स्काई डाइवर है वो महसूस नहीं करता, उसको नहीं लगता कि वो इतनी तेज़ी से गिर रहा है। इस वेलोसिटी को हम लोग टर्मिनल वेलोसिटी का नाम भी देते हैं। लेकिन जो व्यक्ति गिर रहा है उसको इसका एहसास नहीं होता, क्योंकि ऐसा लगता है कि जो हवा है वो उसको ऊपर की तरफ पुश कर रही है। अब जो शर्ली थी वो इस जंप को पूरी तरह से एंजॉय कर रही थी, नीचे का नज़ारा देख रही थी, वो बहुत ज़्यादा थ्रिल्ड थी। और डेव हालांकि पता नहीं कितनी बार वो ये सब कुछ पहले कर चुका था, उसके बाद भी वो इस जंप को एंजॉय कर रहा था क्योंकि ये इसका फेवरेट काम था। लेकिन जो डेव था उसका जो फुल फोकस था वो अपने ऑल्टीमीटर पर था, जो कि उसको ये बता रहा था कि वो लोग धरती से कितनी ऊंचाई पर हैं। अब जब डेव ने देखा कि वो 5000 फीट की ऊंचाई पर हैं, तब उसने अपनी रिपकॉर्ड खींची और जो पैराशूट था उसको उसने ओपन करने की कोशिश की। अब ये जो पैराशूट होता है ये ऐसा नहीं होता है कि जैसे आपने खोला आप हवा में लहराने लगेंगे, ऐसा नहीं होता है, बल्कि जो पैराशूट है वो धीरे धीरे पहले अनफर्ल होता है, यानी कि पहले धीरे धीरे से खुलता है क्योंकि अभी तक वो पैक था बैग में। उसके बाद अनफर्ल होने के बाद उसमें हवा भरनी शुरू होती है, वो अपने आसपास की हवा को लेता है, उसमें फैलता जाता है, अपना शेप ले लेता है और उसके बाद धीरे धीरे आपकी जो वेलोसिटी है वो कम होती जाती है। लेकिन इस बार जब डेव ने पैराशूट को खोला तो उसको एक बहुत ही ज़ोर की पॉपिंग साउंड सुनाई दी, यानी कि ज़ोर से उस पैराशूट ने पॉप किया और इन लोगों को एक ज़ोर का झटका लगा। अब क्योंकि डेव पहले बहुत बार स्काई डाइविंग कर चुका था, वो तुरंत समझ गया कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है। और ये गड़बड़ ये थी कि जो इसका पैराशूट है जब ये बैकपैक से निकला तो ये टैंगल्ड हो गया, यानी कि ये उलझा हुआ था। अब क्योंकि ये उलझा हुआ था इसलिए ये अनफर्ल नहीं हो पाया और आसपास की हवा को अपने अंदर भर नहीं पाया, ये उलझा रहा और बस एक कपड़े का टुकड़ा बनकर रह गया। और इसका नतीजा ये हुआ कि इन लोगों की जो वेलोसिटी थी, जो गति थी, वो बिल्कुल भी स्लो डाउन नहीं हुई, ये बहुत तेज़ी से अब धरती की तरफ गिर रहे थे।
उससे भी ज़्यादा अनफॉर्चुनेट बात ये थी कि ये जो पैराशूट था ये इतनी बुरी तरीके से उलझा हुआ था कि अब इसने इन लोगों को ज़ोर ज़ोर से हवा में घुमाना शुरू कर दिया। इसने एक सेल का काम किया, ये एक तरह से इनको सेल करवा रहा था और ये दोनों बहुत तेज़ी से गोल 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 हवा में ही चक्कर काटने लगे। ये जो गोल गोल हवा में घूमना होता है इसको डेथ स्पाइरल का नाम दिया गया है। इस डेथ स्पाइरल में आप लोग इतनी असंभव गति से तेज़ तेज़ घूमते हैं कि जितने भी जंपर्स होते हैं जनरली वो लोग बेहोश हो जाते हैं। इस गोल गोल घूमने के कारण इन लोगों को इतने ज़्यादा चक्कर आते हैं कि जनरली लोग अपना होश खो बैठते हैं। अब डेव समझ गया था कि वो बहुत ज़्यादा मुसीबत में है। वो एक बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड स्काई डाइवर था। उसने कोशिश की इस डेथ स्पाइरल से बाहर निकलने की। उसने अपना शरीर बिल्कुल स्ट्रेट कर लिया। स्ट्रेट करने के कारण कई बार ये जो स्पिनिंग है वो रुक जाती है, लेकिन ऐसा इस बार नहीं हुआ। जो इनकी स्पिनिंग थी वो और ज़्यादा तेज़ और ज़्यादा तेज़ होती चली जा रही थी। दूसरी तरफ जो शर्ली थी उसका होश खोता जा रहा था। वो चिल्लाती जा रही थी, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, ये सब क्या हो रहा है। डेव लेकिन दूसरी तरफ शांत रहने का प्रयास कर रहा था। वो कोशिश कर रहा था वो इससे बाहर आए, लेकिन वो जानता था कि शायद कोई भी रास्ता इससे बचने का नहीं है। अब डेव को पता था कि अगला कदम क्या होना चाहिए। उसके पास दो नाइफ्स थे। उसको इस मेन पैराशूट को काट कर अपने से अलग करना था। उसके बाद उसे अपना रिजर्व शूट खोलना था। आप अपना रिजर्व पैराशूट एक उलझे हुए मेन पैराशूट में नहीं खोल सकते, वरना वो भी उलझ जाएगा। तो जो पहला चाकू था वो डेव की फ्रंट पॉकेट में रखा हुआ था, उसकी शर्ट की फ्रंट पॉकेट में। तो उसने अपना हाथ अपनी जेब तक ले जाने की कोशिश की, लेकिन ये जो इतना ज़्यादा स्पिन कर रहा था पैराशूट, इससे वो लोग पैराशूट की रस्सियों में उलझ चुके थे और उसका पूरा जो कंधा था उसमें पैराशूट की रस्सियाँ उलझ चुकी थी, वो हिस्सा बहुत ज़्यादा टाइट हो चुका था। तो उससे उसका वो चाकू निकला ही नहीं। जो दूसरा चाकू था वो शर्ली के आगे था, यानी कि वो जो इन्होंने पूरी ड्रेस पहनी हुई थी तो शर्ली के आगे वाले हिस्से में वो चाकू था, लेकिन वो इतनी ज़ोर ज़ोर से स्पिन कर रहे थे कि उसका हाथ किसी तरह भी उस जगह तक पहुंचा ही नहीं जहां पर वो सेकंड चाकू था। अब इन लोगों के पास कोई भी ऑप्शन नहीं था। ये अपने ऑल्टीमीटर में देख रहा था तो ये लोग बहुत तेज़ी से नीचे गिर रहे थे। चार हज़ार फीट, तीन हज़ार फीट तक ये लोग आ चुके थे और अगले कुछ ही सेकंड्स में या ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट में ये लोग नीचे ज़मीन पर गिर जाते। तो अब जब डेव के पास कोई भी रास्ता नहीं था तो इसने अपना रिजर्व पैराशूट डिप्लॉय करने का फैसला लिया। ये अपना हाथ पीछे की तरफ ले गया, इसने अपने रिजर्व पैराशूट की रस्सी खींच दी और जो रिजर्व पैराशूट था वो अच्छी तरीके से खुल गया। ऐसा लग रहा था कि वो अच्छी तरीके से काम कर रहा है, कम से कम शुरू में तो ऐसे ही लग रहा था। इनकी जो ज़मीन पर गिरने की वेलोसिटी थी अब वो हल्की पड़ गई थी, ये तुरंत ही डेव ने महसूस किया। इनकी जो स्पिनिंग थी, जो डेथ स्पाइरल था, वो भी अब रुक गया और ऐसा लग रहा था अब इन लोगों को कि ये लोग इस रिजर्व पैराशूट के कारण बच जाएंगे और अब धीरे धीरे सेफली ये लोग लैंड कर जाएंगे।
इस समय ये लोग ज़मीन से सिर्फ 2000 फीट की दूरी पर थे, लेकिन इसी समय इनके साथ एक वर्स्ट केस सिनेरियो हुआ। असल में हुआ ये था कि जब डेव ने अपना रिजर्व पैराशूट खोला और उसने अपने आप को अच्छी तरीके से फैला लिया, अपना काम करने लगा, तभी सडनली जो मेन पैराशूट था, जो अभी तक उलझा हुआ था, वो भी सुलझ गया, पता नहीं कैसे, और उसने भी हवा भरकर अपने आप को इन्फ्लेट कर लिया। अब हम कह सकते हैं कि इनके पास दो पैराशूट्स थे। अब कोई भी व्यक्ति दो पैराशूट्स के द्वारा भी लैंड कर सकता है, लेकिन वर्स्ट केस सिनेरियो में ऐसा होता है कि ये दोनों पैराशूट जब हवा अपने आप में भर लेते हैं तो ये अपोजिट डायरेक्शंस में जाने लगते हैं, और इस केस में भी यही हुआ। ये दोनों पैराशूट अलग-अलग डायरेक्शन में झुक गए, और जब भी पैराशूट के साथ ऐसा होता है तो उनकी गति बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, और अब ये दोनों पैराशूट सीधे ज़मीन की तरफ बहुत तेज़ी से जो भी डाइवर है उसको गिराने लगते हैं। ये जो फिनोमिनन होता है इसे डाउन प्लेन कहा जाता है। इस स्थिति में जो भी डाइवर्स हैं वो बहुत तेज़ी से ज़मीन की तरफ गिरते हैं। अब डेव समझ गया था कि वो बहुत बड़ी मुसीबत में हैं, केवल 2000 फीट ऊपर थे वो धरती से, और अब वो एक डाउन प्लेन की स्थिति में थे जो कि लगभग हमेशा ही मौत का कारण बनता है। अब वो पूरी कोशिश करके इस डाउन प्लेन की स्थिति से बाहर आने की कोशिश कर रहा था। अब डेव ने उन दोनों ही पैराशूट्स की रस्सी बहुत ज़्यादा तेज़ी से खींची ताकि ये दोनों पैराशूट एक ही लेवल में आ जाएं, यानी कि वो एक साथ ही काम करें, वो अपोजिट डायरेक्शन में ना जाएं और किसी तरह से एक लेवल पर आ जाएं। हालांकि ये काम करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि एक तो जो भी डाइवर्स हैं वो हवा में हैं, जो रस्सियां हैं वो पूरी तरह से तनी हुई हैं और इस समय उनकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है। लेकिन पता नहीं कैसे डेव ने मैनेज कर लिया और अपने आप को डाउन प्लेन की स्थिति से बाहर निकाल लिया। हालांकि ऐसा करना नियरली इम्पॉसिबल है, लेकिन सभी लोगों ने ज़मीन से उसको ये करते हुए देखा। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये लोग बच गए और आगे सब कुछ ठीक हो गया, तो आप लोग पूरी तरह से गलत हैं, क्योंकि अभी बहुत बड़ा ट्विस्ट आगे आना बाकी है। अब ये लोग डाउन प्लेन की स्थिति से बाहर आ चुके थे, दोनों पैराशूट्स लेवल पे आ चुके थे और ऐसा लग रहा था कि अब ये धीरे-धीरे ज़मीन पर उतर रहे हैं, लेकिन अचानक से ही दोनों के दोनों पैराशूट कोलैप्स कर गए, यानी कि दोनों पैराशूट्स ने एक साथ ही धोखा दे दिया और दोनों में से हवा निकल गई और वो एक कपड़े की तरह नीचे लटक गए। अब अचानक से डेव और शर्ली के पास कोई पैराशूट नहीं था। वो बहुत तेज़ी से करीब 100 माइल्स पर आवर से ज़मीन की तरफ गिर रहे थे और अब वो ज़मीन से मुश्किल से 1000 फीट की दूरी पर थे। इस समय इन पर क्या बीत रही थी अगर मैं आपको बताऊं तो जो शर्ली थी वो बुरी तरह से रो रही थी, चीख रही थी, चिल्ला रही थी। उसको समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। लेकिन जो डेव था उस पर एक बहुत ज़्यादा काम आ गया था, यानी कि वो बहुत ज़्यादा शांत हो गया था।
उसको अभी अपनी मौत से भी डर नहीं लग रहा था, बस उसका दिमाग पूरी तरह से शांत था। कई साल पहले ही जैसे मैंने आपको बताया उसका डिवोर्स हो चुका था, उसके कोई बच्चे नहीं थे और उसने कभी भी ऐसा नहीं सोचा कि मैं दोबारा शादी करूँ, मेरे भी बच्चे हों। उसने ये सारे आइडियाज़ ड्रॉप कर दिए थे। वो सिर्फ स्काई डाइविंग को ही अपना पैशन बनाकर बैठा था। वो कई बार स्काई डाइविंग ह्यूस्टन में लेट हो जाता था, तब वो कुछ बाकी इंस्ट्रक्टर्स के साथ कैंप फायर चलाता था। वहाँ पर बैठकर वो लोग बियर पीते थे, बर्गर्स खाते थे, अपनी अपनी स्टोरीज़ वगैरह शेयर करते थे, इंजॉय करते थे, हंसते थे साथ में। इसके अलावा बहुत ज़्यादा लेट हो जाने पर डेव कई बार स्काई डाइव ह्यूस्टन में रुक भी जाया करता था। उसको अच्छा नहीं लगता था कहीं ना कहीं अपने खाली तीन बेडरूम के घर में जाने पर। उसको वो जो घर है वो बहुत खाली खाली लगता था, अपनी लाइफ बहुत मोनोटोनस लगती थी। जब भी वो अपने घर जाता था उसको ऐसा लगता था कि मुझे दोबारा स्काई डाइविंग करनी चाहिए। वो इतना ज़्यादा पैशनेट था इसके प्रति। फ़िलहाल अब ये दोनों नीचे की तरफ गिर रहे थे, अपनी मौत को कहीं ना कहीं ये लोग देख रहे थे, घूर रहे थे, क्योंकि उन्हें पता था कि यहाँ से गिरते ही हमारी मौत हो जाएगी और ये किसी भी क्षण हो सकता था। इनके पास लिटरली कुछ ही क्षण बाकी थे, लेकिन जो डेव था वो केवल शर्ली के बारे में सोच रहा था। उसको कोई परवाह नहीं थी कि अगर वो मारा जाए, लेकिन उसको शर्ली की बहुत ज़्यादा चिंता थी क्योंकि वो उसकी जिम्मेदारी थी। इधर अगर हम शर्ली की बात करें तो वो सोच रही थी कि जब मैं नीचे गिरूंगी तो नीचे मेरे हस्बैंड, मेरे पोता पोती, मेरे दोनों बेटे मुझे नीचे गिरकर मरते हुए देखेंगे और उन पर क्या बीतेगी। और यही सारी बातें डेव भी सोच रहा था। उसे लग रहा था कि शर्ली की फैमिली उसको अपनी आंखों से आज मरते हुए देखेगी और इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। वो कुछ ना कुछ करना चाहता था। और अब जबकि वो ज़मीन से कुछ सौ फीट की दूरी पर ही थे, तब अचानक से डेव चिल्लाया, शर्ली तुम अपने घुटने मोड़कर उनको अपनी छाती से लगा लो। यानी कि उसने शर्ली को उसके नीज टकअप करने के लिए कहा और शर्ली ने तुरंत ही उसकी बात मानी। उसको पता था कि ये एक्सपीरियंस्ड इंस्ट्रक्टर है, इसकी हर बात माननी चाहिए। उसने तुरंत अपने घुटने मोड़े और अपनी पोजीशन ऐसी बना ली कि उसके जो घुटने थे वो उसकी छाती को छू रहे थे। इसके ऐसा करते ही डेव ने अब पूरी ताकत लगाकर अपनी बॉडी को मोड़ा, इनके जो भी रस्सियाँ वगैरह इनके ऊपर बंधी हुई थी उन सबको पकड़कर खींचकर इसने इस तरह की पोजीशन अब बना ली कि अब डेव शर्ली के नीचे था, यानी कि जो शर्ली अभी तक इसके आगे बंधी हुई थी और अब जो शर्ली थी वो ज़मीन को पहले देख रही थी और डेव उसके ऊपर था। लेकिन अब इसने ऐसी पोजीशन बना ली कि अब इसकी पीठ धरती की तरफ थी, यानी कि डेव की पीठ धरती की तरफ थी और जो शर्ली थी वो इसके ऊपर थी। अब अगर ये लोग ज़मीन पर गिरते तो पहले डेव की जो बैक थी, जो पीठ थी, वो ज़मीन को हिट करती और शर्ली उसके ऊपर रहती, यानी कि ये अपने आप को शर्ली के लिए सेक्रीफाइस करने के लिए पूरी तरह से तैयार था। हालांकि इसको पूरा यकीन तो नहीं था कि इसके इस कदम से शर्ली बचेगी या नहीं बचेगी, लेकिन फिर भी वो कोशिश करना चाहता था। अब जब ये दोनों के दोनों एक साथ ज़मीन पर गिरे, तब जो लोग थे जो इनको देख रहे थे और उनको पता था कि इनका एक्सीडेंट हो चुका है, वो उस समय इनसे करीब करीब आधा किलोमीटर दूर थे।
अब जब ये लोग ज़मीन पर गिरे तो सभी लोगों ने ऑब्वियसली इनको देखा, उन्हें पता था कि ये लोग गिरने जा रहे हैं। अब ये लोग भागते हुए इन लोगों की तरफ बढ़े इन लोगों को चेक करने के लिए। जब ये सारे लोग भागते हुए इन लोगों को चेक करने के लिए पास में पहुंचे तो उन्होंने पाया कि वहाँ पर पैराशूट सब चीज़ें बिखरी पड़ी हैं और साथ में दो बॉडीज़ भी पड़ी हैं। जैसे ही ये लोग इनको घूर ही रहे थे तभी इन्होंने पाया कि इनमें से एक बॉडी मूव कर रही है। अब आप लोग समझ ही गए होंगे कि मूव करने वाली बॉडी किसकी होगी। हाँ, वो शर्ली ही थी, वो जीवित थी और साथ ही इस समय अपने होश में भी थी। फिर तुरंत ही वहाँ पर पैरामेडिक्स आए, इन्होंने शर्ली को डेव की बॉडी से काट कर निकाला क्योंकि डेव के ये आगे बंधी हुई थी तो इन्होंने उन रस्सियों को काटा, पैराशूट की रस्सियाँ वगैरह भी उलझी हुई थी तो इसको काट कर निकाला गया और तुरंत हॉस्पिटल लेकर जाया गया। हॉस्पिटल में जाकर पता चला कि इसको बहुत सीरियस इंजरीज आई हुई थी, इसकी रीढ़ की कुछ हड्डियाँ टूट गई थी, इसके अलावा इसको कुछ बहुत खतरनाक इंटरनल इंजरीज भी हुई थी, लेकिन इनमें से कोई भी इंजरी ऐसी नहीं थी जिससे इसकी जान को खतरा हो। हॉस्पिटल में आने के तीन दिन बाद शर्ली को एक बहुत बुरी खबर सुनने को मिली। इसके साथ ही डेव को भी हॉस्पिटल लाया गया था, उस समय वो जीवित था, लेकिन तीन दिन बाद उसकी डेथ हो गई। लेकिन कहीं ना कहीं डेव की लास्ट विश पूरी हो चुकी थी। उसने भले ही अपनी जान देकर बचाया, लेकिन उसने शर्ली को फाइनली बचा लिया था। फिर इसके कुछ दिनों के बाद शर्ली और उसकी फैमिली को एक और कॉल आया। इस कॉल में बताया गया कि डेव की मौत की जो न्यूज़ थी वो प्रीमैच्योर थी और वो मरा नहीं था। वो मरा तो नहीं था, लेकिन अपने गले से नीचे वो पूरी तरह से पैरालाइज हो चुका था। फिर कुछ हफ्तों के बाद जब शर्ली पूरी तरह से सही हो गई और जब उसको परमिशन मिल गई हॉस्पिटल से बाहर निकलने की, तो तुरंत ही वो डेव से मिलने के लिए गई। वो बहुत बेचैन थी उससे मिलने के लिए और अब वो लोग एक्सीडेंट के बाद एक दूसरे को पहली बार देख रहे थे, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। जब शर्ली ने डेव को देखा तो वो एक व्हील चेयर में बैठा हुआ था, वो पूरी तरह से ट्यूब से और वायर से कवर्ड था। शर्ली रुककर डेव को थोड़ी देर तक देखती रही और डेव ने जब शर्ली को देखा तो वो भी बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गया, वो रोने लगा। फिर शर्ली आगे बढ़ी, उसने डेव को हग किया, उसको किस किया और कहा I love you. अगर हम आज की बात करें तो डेव और शर्ली अब तक बहुत अच्छे फ्रेंड्स हैं। शर्ली पूरी तरह से रिकवर कर चुकी है, उसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और ये सब कुछ डेव के उस हीरोइक एक्ट के कारण हुआ। हालांकि डेव अभी भी पूरी तरह से पैरालाइज्ड है, सिर्फ उसका जो सीधा हाथ है उसमें थोड़ी बहुत सेंसेशन बाकी है, उसको वो चला लेता है। अब वो टेक्सास में अपनी माँ के साथ रहता है। इसकी माँ ही इसकी देखभाल करती है। डेव ने जो कुछ भी किया उसका उसको कोई पछतावा नहीं है। वो अपने इस एक्ट से बहुत ज़्यादा प्राउड फील करता है और बहुत ज़्यादा खुश है कि वो शर्ली की जान बचाने में कामयाब रहा। आप लोग मुझे बताइएगा कि इस स्टोरी के बारे में आप क्या सोचते हैं। इसके साथ ही मेरे बहुत सारे व्यूअर्स ने मुझे कुछ बहुत अच्छी कहानियों के सजेशंस भी दिए, उन पर मैं जल्दी काम करूंगी और कुछ पर मैं काम कर भी रही हूँ। तो thank you so much for listening to my stories. Thank you so much.